नमस्कार आप देखरें भारत समझार दोपहर वार में आपका स्वागत है आज बहुत बड़ी डिबेट है डिबेट इस बात को लिकर है कि कल लखनों में उत्तरप्रदेश की राजदानी में छे लोगों की मौत होने के बाद भी पूरे उत्तरप्रदेश में चाहें वो फाय इस डेपार्टमेंट हो और चाहें लोकल एडिमिस्टेशन हो चाहें ऑथारिटीज हो अवैद होटलों का धंदा बंद होने का नाम नहीं ले रहा है भारत समझार ने पूरे उत्तरप्रदेश के कोने कोने से कानपूर से गाजियाबाद से मेरट से और लकनों से इन होटेल होटेल्स का रियलिटी टेस्ट करवाया और अधिकतर जगों पे ये होटेल्स रियलिटी टेस्ट में फेल मिले एक एक्जाम्पल बताता हूँ आपको गाजियाबाद में इतने सैकडो होटेल चल रहे हैं लेकिन महज 18 होटेल ऐसे हैं जिनके पास फायर का एनोसी है सवाल ये उठता है कि ये लाक्षागरी होटल जहां लोग जिन्दा दफन हो जाते हैं उनके खिलाफ कब एक्शन होगा आज इस इस पर बहुत बड़ी डिबेट है और साथ ही साथ जो हमने भारत समाचार ने सबसे बड़ा एक रियल्टी टेस्ट किया है वो भी दिखाएंगे य ये बहुत आई ओपनिंग है और आँखे खोल देने वाला है और साथ ही साथ महमानों से खास महमानों से डिस्कुशन करेंगे क्या कि इनके खिलाफ एक्शन कब होगा हमारे साथ तमाम महमान जूड़ चुके हैं आप से परिचा करा दें हरिशन श्वास्तो जी प्रदेश बीजेपी के सीनियर प्रवक्ता है आपका बहुत बहुत स्वागत है अंशू अस्थी जी कॉंग्रेस प्रवक्ता आपका बहुत स्वागत है मनोज यादो सपानेता आपका इस डिबेट में स्वागत है और हमारे वरिष्ट सहीयोगी और उतरप्रदेश के बेरोचीफ वि करते हैं विरेंज जी बहुत है कि यह तरह इस तरह से चल रहे हैं उनके कि के खिलाफ कैसे आगा आख लूड ही है कि ठी पुलिस की जिम्मेदारी है कि उनको रोके उन्होंने टोपी ट्रांसफर कर दी पुलिस ने यहां जाकर अपनी खाना पूर्ति कर दी मसला यह है कि इस तरह के होटल आखिर किस नेक्सस पर चल रहे हैं रवन जी एक दिन की समस्या तो है नहीं बहुत पुरानी समस्या है और इतना असान नहीं होगा कारवई कर पाना लखनवु में चुकि ब्यापार मंडल से लेकि तमाम सारे संगठनों का दबाव भी रहता है संस्थाओं पर लेकिन यह टोटल एल्डीय की गलती है एल्डीय की इसको निर्माल कराती है और एल्डीय के इंजीनियर अलग पैसा लेते हैं यह बर्सों से परंपरा चली आ रही है इसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है आज सस्पी गए है कल इतनी बड़ी घटना हुए आज फिर सस्पी नेट्वित में अभ्यान चला है आप देखिए प पूरा अवायद होटलों का राजदानी लखनव में एक दम अगर एक है तो एक होटल में आग लगी तीन जले अगर कहीं और कंजेस्टर्ड इलाके में आग लगी होती तो दस्यों होटल हम अपने पीसे आर क्रूज से रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे जो भारत समाचार के कि अब वक्त आ गया है कि इन होटलों को बंद कराए जाए तोल फोल की जाए इनका दोस्ति करण किया जाए राजनेतिक तबाव ना माना जाए बिल्कुल ठीक बात है हमारे साथ अंशु जुड़े हुए हैं अंशु जी आप से जाना चाहेंगे यह मसला कोई पॉलिटिकल मसला नहीं है यह मसला है एक विल्पावर दिखाने का यह मसला है एक्शन लेने का पिछली सरकारों में एक्शन हुआ की नहीं हुआ इस सरकार में एक्शन होगा की नहीं होगा इसके बाद कोई और भी सरकार आ जाएगी सवाल ही है कि यह हम सब की पूरे उत्रपदेश के न पिछली सरकारों ने भी कुछ नहीं किया मुझे लगता है कि इस पर एक आम राय बनाके इसको एक्सपोज करना चाहिए इस नेक्सस को निश्री तोर से रमन जी सरकारों के उपर दोशारूपन करने समस्या का हल नहीं होगा और जिस तरीके से ये अवैद धंधा चल ला है और LDA वीसी का जो बयान आता है पुलिस की जिम्मेदारी मैं रमन जी इसमें पुलिस की जिम्मेदारी कम मानता हूँ क्योंकि जो टाउन प्लानिंग का जो सबसे बेसिक कांसेप्ट है वो LDA से सुरू होता है और LDA का इंजीनिर एक घर पे जाता मैं आपको बता दूब लग में पर अगर वहाँ पे व्यावसाई गत्विदियों के लिए वो जमीन एलाटे नहीं की गई थी वो लीस पे दी ही के इस तरीके एक शर्मनाक बयान आने के बाद यदि सरकार इन पर एक्षन नहीं लेती तब सवाल सरकार पर जरूर खड़ा होता है वो कहता है यह पुलिस की जिम्मेदारी और सरकार के नुमाइंदे इस बात को सुनते रहते उस पर एक्षन नहीं यानि आगे भी LDA आग ब अब मुझे लगता कि वो समय आ गया है कि पिछले समय में अगर इनका जो नेकसस बना हुआ था चाहें वो होटल माफिया का हो फायर डेपार्टमेंट का हो अस्थानी पुलिस का हो या किसी और का या अथारिटीज का हो या कोई भी और लोकल अथारिज को डिफरेंट प्रांदारी की बात में करूं और मैं एक बात स्री बीरेंज सिंग जी की बात से सहमत हूं कि इसमें एक नेक्सस है पूरा का पूरा ना केले पुलिस जिम्मेदार है ना केले ल्डिये जिम्मेदार है ना केले सासन प्रसासन जिम्मेदार है इसमें पुलिटिकल लोगों से ल पिछली सरकार में बन गई कैसे बन गई आरा पूरा नाला आप देखिए यहां से वहां तक कब्जा हो गया तो यह जो हालात है यह बिना राजनेतिक संरच्छनों की सरकारों के कैसे होता चला गया बिल्कुल ठीक बात है लेकिन आप क्या किया आपके आपके इस चैनल पर आत कल कल ऐसा ही हुआ और और पूरे गोंती नगर में इंद्रा नगर में जो रिजिदेंशियल इलाके हैं उसमें जो बड़े बड़े तीन हजार पैतिस सो इसक्वाइर फिट की जो प्लाट थे उसमें सब कामर्सियल कांप्लेक्स बन गए तो यह जो पूरा का पूरा सिस्टम इसका प्लान आफ एक्षर क्या हो गए तरकार की जिम्मेदारी है और सरकार अपनी जिम्मेदारी को बख़ी निगानने के लिए बी ततपरता से कारिवाई किया है बहुत दुर्भाग पूर्ण गटना है लेकिस हम सब रोज देख रहे हैं पार्किंग की जगए होटल आप ये देखिए कि सरकार ने कली हूम सेकर्टी ने कमेटी गठित की है जिसमें नगर निगम यल्डिये और पुलिस पी भाग फायर के सब के अधिकारी है यह तो खाली उस हाथसे के लिए है नहीं हाथसे के लिए नहीं पूरे सहर का वो सर्वे कर रहे हैं चार बाग से आज उनका सिटी मजटेट की उसमें साथ में हैं पूरे उसका सर्वे कर रहे हैं और जो होटल से जो इस तरह की एक रिक्षन मनोजी अधर इस लेए उनको चिन्नित कर रहे हैं और उनके खिलाब जहां अनिमित्ताय हैं उसके खिलाब कारवाई भी हो रही और वी जो हैं यह आप सूच लिए ट्रस्ट की जमीन पे अगर सतर कमरों का होटल चल सकता है जबकि सतर कमरे का होटल 3 star होना चाहिए वहां fire safety norms नहीं है तो कोई ने कोई इनके पीछे backup होगा इस backup को expose कैसे किया जाएगा कि कौन दिखाएगा विल्ली के गले में घंटी कौन बादेगा दिखिए एक जिम्मेदारी मीडिया की बनती है कि अगर कहीं पे कोई problem है तो उसको वो अपने हम तो problem जब आएगी तब दिखाएगा लेकिन concern यह है कि पूरे UP में जो अवैब करी के ज़िए जी वही बाद समझाने कोशिस जरूर करूँगा कि मीडिया दिखा सकता है चीज बात है कि यह कौन लोग हैं जो बड़े बड़े होटल चला रहे हैं ट्रेस्टों पे और ट्रेस्ट की जमीन से करोडों रुपए की उगाही कर रहे हैं और पुलिस एल्डिया इसलिए नहीं काम कर रहा है चुकि उसको हर महीने का मंतली जा रहा है बराबर वो क्यों कारवा हैं उसी काम के लिए आपको सज्जन ताने विरेंग जी हमने अवैद वसूली को लेके भारत समाचार ने तमाम खबरें लगातार दिखाई हैं कल एक डिबेट में एक ऐसा ही एक डेटा कोई सज्जन शेयर कर रहे थे कि वहाँ जो हिसाब किताब है चार बाग इलाके में ट लिए कर दृइज ईसलिघ्छ के बीद हो जाते हैं तो उनको मार पीटके हमला हो जाएगा उसके लिए पुलिस पोस्टिंग के लिए यह लाखों रुपए चलते हैं वहाँ पर इसपेक्टर की करोणों में पूलीज तो हर जगा पूलीज के हाथ में दिखारे लाठी उसके पास है समस्या यह कि हम लोग अभी उम्मीद यह करें कि यह घटना सामने आई है और योगी की सरकार में इस पर संग्यान लिया गया है तो उम्मीद यह सरकार कुछ कर सकती है क्योंकि यहां पर राजनेतिक प्रेसर बहुत ज्यादा काम नहीं करेगा जहां लोगों की जान 6-6 लोग मर गए कल जलके और यह लोग धंदा के नाम पर लोगों की जान से किलवाल कर रहे है लाक्षाक्रा बना हुआ है लखनव में अगर ऐसा हो रहा है तो अब यह सरकार देखिए मजबूत सरकार है योगी जी को भी यह बात पता चली है उनकी भी जानकारी में उन्होंने मुआपजा भी दिया अब वो आज अगर कारवाई की निर्देश देते हैं और यह कारवाई होती दोस्ति करन किया जाता है तो इसकी बहुत सराना होगी और लोग उमीद कर रहे हैं कि यह सरकार सक्त कारवाई करेगी क्योंकि और सरकारों में लोग यह उमीद नहीं करते थे वहाँ पर तमाम राजनेतिक संपर्ट ज़्यादा मजबूत माने जाते हैं लेकिन यह सरकार को दिखाना है कि वो राजनेतिक दबाव के बजाए लोगों की जानमाल की ज़्यादा चिंता लेकिन मैं एक बात भी ध्यानाकर्शित कराना चाहूंगा कि यह सरकार विजनेस्मेन लोगों की सरकार है कैसे उमीद करते हैं कि उन वैपारियों पे बीजेपी कैसे कारवाई करेंगे इस बात से मैं बड़ी सहमती नहीं रखता हूं मैं इसका प्रत्याश प्रमार दे दूँ कि एक लखनव के वरिस नेता जो अभी इस सरकार में सामिल हुए उनका एक अवैद बिल्डिंग थी उसको लेकर इस सरकार ने नोटिस दी यहीं LDA जिसने नोटिस दी थी अन्ततों गत्वाव सामिल हो गए उन्होंने अपनी सीट छोड़ी दुबारा वो MLC मले सब भी उनको जानते हैं आज उनकी बिल्डिंग पे क्या कारवाई हुई एक दस्ता वहाँ गिराने गया था इसी सरकार में क्या कारवाई हुई तो यह सरकार सिर्फ कम negotiation करती है कि किस तरे उनका negotiation हो जाए उनका काम हो जाए अवैद और आप एक देयतक लिए काहें अंसित को में बताना चाहूंगा कि अगर उस जिस प्रकरण की वह चर्चा कर रहे हैं अगर वो उसकी जानकारी करेंगे तो उसके किलाब जो भी अवैद निर्मार था उसके खिलाब जो कानोनी प्रक्रिया है वो आज भी आन है और उस पे कारिवाई चल रही है और जहां तक सवाल इसका है कि कले एक पर्टिकुलर मामला है मैं आपको यह आप बताता हूँ कि जैसे मनोजी कह रहे थे हम नहीं कर पाए दिक्कते कहां है आप दैनिक जागरन चौराय जापलिन रोड पर चलिए एक से एक मल्टी स्टोड कांप्लेक्स बने है वह रोड कितनी चौड़ी है एप्रोच रोड जो उसको सबको करती है कल को कोई वहां दुरघटनाएं हो जाए तो क्या वो सफिशियंट नवहां कोई पार्किंग प्लेस है नव एप्रोच रोड है पर चाहे वह समाजवादी पार्टी के लीडर की बिल्डिंग हो फोटल हो चाहे वह बसपा काओ चाहे वह सपा काओ चाहे बीजे अगर आप काम करेंगे तो डेफिनेटली यह आपके लिए माले स्टोन होगा निश्चित रूप्से सरकार पूरी ट्रांसपरेंसी के साथ करेंगी और पूरी दिड़ता के साथ जो इस तरह के अबैद निर्मान है या जो जिसमें नागरिकों की सुरक्चा या लोगों की होती है उनके खिलाब कड़ा से कड़ा एकसंद बिलेगी सुनिए नोड़ा नोड़ा जी संजय सेट को राजिपाल ने मलसी बनाने मना कर दिया समाजवादी पार्टी ने उस पूरे सहर को तो इन लोगों ने कंक्रीट का जंगल बनवाया नहीं सारी हम उम्मीद हम तो जो सरकार है उसी तो उम्मीद करेंगे बिल्कुल लेकिन यह कि हम यह उम्मीद कर रहें कि राजनेटिक दबाव बजा इस बार कारवाई होगी धाई 300 होटल आइसे हैं जो आवायद से मैंने आपको रभन जी पहले ही बताया कि सरकार ने कमिटी फिलाल लखनों के लिए बनाई है जो लखनों का पूरा सर्वे कर रहे हैं कितने वक्त में आएगी मुझे लगता आज भी जहां तक की इनकी जाच हो जाएगी आज भी चार बज़े यह बैठेंगे एडी जी प तरह से सरकार उस पर कारवाई उनके खिलाब करें और जो सुरक्षा व्योस था है उसको कैसे सुनुषी इस पर करें अंशु जी और मनुज यादो मुझे लगता है कि अगर लखनों से विरेंजी को भी शामिल करते हैं अगर लखनों से सरकार ने ये कि स्ट्रॉंग इनिश होता है तो कंसर्ण यह है कि अगर लखनों से इनिशेटिव लिया जाए आप कुछ मत किजिए चार बाग में और लखनों में जितने बड़े बड़े जितने माफिया हैं जिनके होटल से तरीके से चल रहे हैं या तरीके से बिल्लिंग्स बनी हैं विरेंज जी अगर इनके खिलाप अगर दो चार के खिलाप एक स्ट्रॉंग एक्शन हो गया तो आगे से यह नहीं होगा लेकिन अब वक्ता कि सारे राजनेतिक दल एक इच्छा सकती दिखाएं और यह जो आवायद निर्माड है जिसमें लोगों की जान जोकी में जारी बच्चे मर जा रहें चलकर इस पर कारवाई होनी चाहिए और जो भी इस पर कारवाई करें उसका सपोर्ट करें रहें तो पाइद उसको तोड़िये सीज करिए तब भी चिनके वैपारियों के होटल तूटना सुरू होंगे दोजारों ने इसमें चुनाओ है कौन पार्टी जो खिमलेगी इसलिए मैंने कहा कि जिनको करना वो करके तो दिखाएं कुछ तो करें जो एक दो तिन चार्टी के उगलियो प्रेमाइद लिए और यह सिस्टम दो तो इसलिए इसलिए डिश्टाव जी आप बात को नहीं समझते हैं ब्लैक्मनी स्वार्टी चाहिए मैं आपको बताता हूँ हमने जो रियल्टी टेस्ट करवाया था उसमें गाजियाबाद मेरत तमाम गाजियाबाद का एक च्छोट होटल होटल हैं उनके पास ही सिर्फ नोसी है नामी होटल एक तुशार ग्रेंड उसके पास नोसी नहीं है कोहनूर होटल सिलवर स्पून इन सब के पास नोसी नहीं बड़े बड़े होटल है यह होटल कृशना सागर इनके पास नोसी नहीं है हमारे पास इस तरह के पांच को द्वस्त कराए जाएगा यह सवाल है मारा चाहिए वो किसी को कितने भी पारफूल आदमी के हो नहीं निश्चित रूप से मैंने रवन जी आपको पहले बताया कि सरकार इस पर कड़ी करवाई करेगी तो सिर्फ ढहाना होता है इसलिए कि और और कोई कड़ी कारवाई नही नहीं जो इलीगल बने हैं वो तो निश्चित रूप से डाये जाए जाए बाकी आपके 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 चार बाकी अरे गरीबों की जमीन छीली रमन जी पूरे उत्तर प्रदेश की सरकार ने लेकिन एक भी बैपारी का होटल नहीं गिराया और गिराया हो तो बता दो पूर बजनसमान वालों की सरकार बीजेपी बिजनसमैन जंग्शन पार्टी है ये एक चैनल पर बहुत अस्वस्तों के कह रहा हूं किसी एक होटल पर करवाई नहीं होगी आस्वस्तों के जो कि ये लोग वो है जो तो पाते कर सकते हैं ये अपने को किसानों गरीमों की पार्टी कहते थे लेकिन काम किया सर्माएधारों के लिए अच्छा इंदे साथ करे रहे रहे और के वल पैसे वाले लोगों के जो काम किये बना था ना गिराया तो आप देख सके विरेंज जी एक बात बताई बड़ी इंपोर्टेंट बात आप अप मनुज याद है आपका कहना है कि यह सरकार नहीं करेंगी चलिए आपकी बात भी माल लिए अला की है सरकार है सरकार सत्ता में है इनको अभी रहना है लंबे वक्त तक इसलिए हम अंसे उमीद करते हैं तरबिश दिश के जनताव अगर सरकारे इस देश में तमाम समस्या आए हैं इस देश में एक समस्या नहीं है जनसंग क्या है भीर है महानगरों में रहने की व्यवस्थाएं नहीं है मैं एक ही बात कहूंगा कि अगर सरकारों में जो कुछ भी सुधार किया जा सकता है अवाज बना है उससे टैक्स लीजे और टैक्स लेकर उसको नोसी दीजे तमाम सारी चीजें हैं व्यवस्था हैं करिए न कौन मना कर रहा है मैं चाहता हूं बहुत गंभीर मुद्धा हम इस पर बात कर लें देगे होटल वाला जो सबसे बड़ा मुद्धा मैं पहले देखा करता था जो अगनिशमन विभाग है वह अगवादा वह मांग ड्रिल करता था सभी होटलों जाता था जो उनके इकुमेंट चेक करता था आ अभी तक कोई कारवाई की है क्या और यह एक्टिव नहीं रहते हैं इसलिए प्रिस्ट का दंदर चलता रहता है चारबाग छेतर के ल्टीय के अधिशासी अभियंता या जे या जूनियर इंगर किसी बदिका कारवाई हुई क्या बराबर उनके संग्यान में रहता है हमेस सब्सक्राइब कर देखते रहते हैं वहाँ पर क्या चला है क्या कोई कारवाई हुई सरकार कोई कारवाई ने होती बनारस की जो घड़ना हुई आस तक प्रश्ट कर रहे हैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन हरीश जी से एक लास्ट अश्यूरेंस कि क्या सच् उम्मीद करें कि ऐसे लोगों के खिलाप एक्शन होगा बिना किसी भेद भाव के निश्चेत रूप से चलिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद हरीशन शेवास्तों जी अंशु आउस्ती जी मनोज यादर जी विरेंजी रुकते एक छोड़ेश ब्रेक के लिए नमस् झाल झाल झाल